हेलो एवरिवान नमस्कार दोस्तों मैं आपका जीएस मेंटर जीएस एजुकेटर आलोग बाचपई आप लोगों के लिए यहां पर मिक्स क्वेस्टन के ऐसे कुछ इहां पर ट्रिक्स और टिप्स भी बताऊंगा कि आप लोगों के अगर सामने कुछ ऐसे क्वेस्टन आ जाएं जो कि आपका पूरा पूरा एक इतिहास भोगोल और आपके करेंट रफेस के भी क्वेस्टन उसमें हो तो ऐसी जब सिरीज आप सॉल्व करो तो कैसे आप लोग कोई भी क्वेस्टन पेपर सॉल्व करोगे और बिफोर दा एक्जामिनेशन आपको क्या करना है कम से कम 15 से 20 दिन एक महिना आपको अधिक से अधिक क्वेस्टन लगाने है अब देखें जितने भी मध्यप्रदेश के एक्जाम है चाहें वो क्वेस्टन आपके सामने यहाँ पर डेली बेसिस पर यहाँ पर करा रहा हूँ ठीक है भाई तो सबसे पहले तो जितने भी विद्दार्थी है अमारे साथ यहाँ पर जुड़ रहे हैं सभी लोग एक बार तेजी से फटा फटसे एक बार सारे विद्दार्थी सेसन को जब आप Unacademy Learner App पर मेरे साथ जुड़ोगे तो निश्चित रूप से आप लोगों को यहाँ पर अगर Unacademy Learner App नहीं डाउनलोड किया तो फटावर्ट डाउनलोड कीजिए और मेरा कोड लगाई हो, फ्री क्लासेश को यहाँ पर कर सकते हो, पेट क्लासेश को भी कर सकते हो, Learner App डाउनलोड करने का तरीका क्या है, प्ले स्टोर पर जाईए एन अकडमी Learner App डाउनलोड कीजिए और अपना क्या करना है, और नमबर डालना है, जो मोबाइल नमबर है, उससे बेरिफाई करना है, अपनी यो केटेगरी है, इसमें UPPSC केटेगरी को सेलेक्ट करना है, और हिंदी इंग्लिज जो भी मीडियम है, उसको सेलेक्ट करके नेक्स कर देना है, यहाँ पर क्लासेज आप लोगों को करना स्ट्राइट कर देना, ठीक है, यह सारे के सारे एड्वेंटेज आपको अन अकडमी की तरफ से मिल रहे हैं, आरोए आरोए एक्जाम का एक बैच अभी आर्ट दिसम्बर से सुरू हुआ है, जो भी विद्ध्यार थी, सब्सक्रिप्शन लेना चाहता है, हमारा रफरेल कोड लगाए, यह भी सर दस अफटावट से, सब्सक्रिप्शन प्राप्ट कर सकता है, 179 में, आपको 6 मन्त के लिए अन अकेडमी लाइट यह मिला है, जिसमें 24 प्लस फुल लेंथ सेक्शनल टेस्स सिरीज रहेगी, प्रीविए सेर्ट कोड़न के साथ, चैप्टर वाइज प्रेक्टिस कोड़न से रहेंगे, और सारे के सारे टॉप एजूकेटर्स को तारे टेस्ट बनाएगे हैं, तो यहां पर भी आप लोग इसका लाब ले सकते हैं, पहला क्वश्चन है, वो इस नोन एस दन नेशनल गुरू, या राश्टर गुरु के नाम से किसे जानते हैं, पटाफट से आंसर कीजिए भाई तेजी से राष्ट गुरू के नाम से किसे जाना जाता है सही उत्तर क्या होगा राष्ट गुरू के नाम से किसको जानते हैं सही उत्तर क्या होगा तेजी से सेहर सारे लोग कर देंगे देखो भाई विकल्प दिये गए हैं, बाल गंगादर तिलक, गोपाल कस्ट कोकले, सुरेदनात बनर जी, दादाबाय नुरी जी, सभी विकल्प बड़े इंपोर्टेंट हैं, और इन सभी परस्नालिटी से बहुत सारे questions बनते हैं, एतियासिक द्रस्ट कोन से भी question बनते हैं, और भी आपक तिलक की, बात करेंगे, इनको लो कमानने कहते हैं, लो कमानने कहते हैं, होम रूल लीग में, जो इंडियन होम रूल लीग है, उससे जुड़े हुएं तिलक, आल इंडिया होम रूल लीग मत लगाना, आल इंडिया होम रूल लीग से एनिवेसेंट जुड़े हुई थी, त पॉपाल के गोकले 1905 में कॉंग्रेस के बनारा सदिवेशन के अध्यक्ष रहते हैं और सुरेन नाद बनर जी जो है इनको हम लोग राष्ट्र गुरू कहते हैं सुरेन नाद बनर जी साथ अगस्ट 1905 को जो स्वदेसी आंदोलन हुआ है भारत चोड़ो आंदोलन नहीं बंग कैते हैं ग्रेंडोलमेंट आफ इंडिया क्वेस्टन नमर नेक्स्ट है वू कैन वी अपॉइंटेड आज चैर्मेन आफ नेस्टल हुमन राइट कमिशन राष्ट्री मानवादिकार आयोग के अध्यक्ष के रूप में किसे निउक्त किया जा सकता है एनी सिटिंग ज़ज आफ अफ अफ तुप्रीम कोट एनी रिटायर्ट चीफ जस्टिस आफ देखो बहुंग याद रखना है राष्ट्री मानवादिकार आयोग के अध्यक्ष के रूप में किसे निउक्त किया जा सकता है तो याद रखना है भाई के रहें प्रेसिडेंट द्वारा कोई भी ब्यक्ति बहुत बड़ी आयनों ने जवाब दिया प्रेसिडेंट द्वारा कोई भी ब्यक्ति कहां पर गया यह जीरो अंड़ा मिलेगा अगर यह लगा दिया गलत है वाई सीधा जमने बीसियों बाहर बताया है नहर्सी का जो च टीजे आई होता है रिटायर्ट चीफ जस्टिस आफ इंडिया एक बार में याद रखी ठीक है ना रिटायर्ट चीफ जस्टिस आफ इंडिया होता है हमेशा एने चार्ची का चेर्में यूबन राइट डे अभी हाली में हम लोगों मनाया था 10 डिसंबर को ये भी आप लोगों को याद होना चाहिए तो बिलकुल गड़बर नहीं करना है बिलकुल भी गड़बर नहीं करना है most important है question ठीक है clear है चले question number next है the college of defense management is located at which of the following places भारत में निम लिकित मिश्च किस स्थान पर college of defense management स्थित है सिकंद्राबाद थेहरादूनिया वसूरी college of defense management जो है ये कहां पर स्थित है क्या answer होना चाहिए देखो बैग पॉलेज आफ डिफेंस मेनेजमेंट की अगर कभी भी बात करते हैं तो कॉलेज आफ डिफेंस मेनेजमेंट जो है यह आपका सिकंद्राबाद हो चाहेगा ठीक है? याद रखना है एदराबाद कौन सी नदिक किनारे है मूसी और इसको हाई टेक सिटी के नाम से भी जानते हैं एदराबाद को हम लोग हाई टेक सिटी के नाम से भी प्यारे विद्यार्थियों जानते हैं देहरादुन की बात करते हैं उत्रखंड की कैपिटल है देहरादुन की बात करते हैं इंडियन मिलेटरी अकेडमी है यहां पर देहरादुन की बात करते हैं राजा जी नेस्तर पार्क है देहरादुन की बात करते हैं जॉली ग्रांट एरपोर्ट है यहां पर ठीक है क्लियर ह मसूरी को पहाडों की रानी कहा जाता है क्या कहा जाता है पहाडों की रानी और जो आई-एस का ट्रेनिंग सेंटर है जिसको लाल बहदू सास्त्री administrative academy बोलते हैं वो भी आपका मसूरी में ही इस्तित है याद रखना ठीक है यहां तक कोई डाउट कोई भी डाउट है यहां तक कोई भी दिक्कत है तो आप लोग question पूछ सकते हो कोई भी कोई बढ़ा जाये अगे बढ़ते हैं नेक्स्ट नेशनल पंचायती राजे अटवाले कमराते हैं कुछ याद रखेगा जैसे अगस्त राष्ट्री हट करगा दिवस और राष्ट्री भाला फेक दिवस दोनों अगस्त को अंतरराष्ट्री परिवार दिवस बहुत पूछा गया भी हाली में एकजाम में 15 मैं को ठीक है ये भी आपको याद रखना है दूसरा एक दिवस अभी हाली में बनाया गया भासा दिवस बताओ के कमेंट सेक्शन में बिल्कुल बढ़िया है ना चलिए इसका अंसर हो जाएगा 24 अप्रैल बिल्कुल सही है याद रखना है ठीक है आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क लिहास पढ़ते हैं तो हम लोग कहते हैं दिल्ली सल्तनत कहते हैं दिल्ली सल्तनत में क्या कहते हैं दिल्ली सल्तनत में दूसरा लिखते हैं गुलाब खिले गुलाब खिले तो सांस लो कहते हैं ना तो सांस लो गुलाब से गुलाम बंस खिले से खिलजी बंस तो से तुगल तुगलक वंस ने 94 साल सासन किया है ठीक है और इसके जो संस्थापक थे ग्यासुद दिन तुगलक उनको फादर आफ केनाल सिस्टम भी कहते हैं जो नहरों की जो खुदाई थी वो सबसे पहले ग्यासुद दिन तुगलक सहाब ने करवाई बाद में उस प्रोग्राम को मुहम सिचाइकर देना पड़ेगा वो सिचाइकर हक एसर्व जो सिचाइकर हक एसर्व था वो FST फिरोज सा तुगलक लेकर के आए थी मेरी बास समझ में आ गई इस स्पैसिफिक पूछा जाए फादर आफ केनाल सिस्टम दा अंसर विल भी ग्यासुद दिन तुगलक अगर संसर्व रहरा सिंधिर्ट इंकलूड़ा के इन अनसी नहीं इन ईयच्री और इट सेडिवक्रображ ठीकर तब बता होगे आठमी हैना शूची में सिंधिक को जो है वह जोडा गया आठमी है आनुची में हम सूझ मेरी याद रखना है किस समीदानκαचिन सोन एं इसका आंसर होन ह 71 संविधान संसोधन से कोकड़ी, मडिपूरी और नैपाली ये सब 71 से उसके बाद में आपका 92 से बोडो, डोगरी, मैथली और संथाली ये आपकी प्यारे विद्यार्थियों 92 से, ठीक है, और 69 से दिल्ली को NCR बनाया गया था, ये सबी लोगों को किलेर हुआ ही होगा, मैंने कई बार चर्चा में करता हूँ विकल्पों की, उसके दोरान आपके बहुत सारे प्रस्त तयार हो जाते हैं, in which session of the Indian National Congress was the flag of India accepted, भारत के ध्वज को Congress के किस अदिवेशन में सुईकार किया गया, 1909, 1929, 1931 या 1916, भारत के ध्वज को Congress के किस अदिवेशन में सुईकार किया गया, 1931 को कराची अदिवेशन में जिसके अध्यक्ष थे बलब भाई पटेल, इसी अदिवेशन में गांधी जी ने कहा था, गांधी मर सकता है, लेकिन गांधी वाद कभी भी नहीं मरेगा, गांधी वाद नहीं मर सकता है, ठीक है, पटेल साहब इस अदिवेशन के अद्धेक्ष थे, 1916 का अदिवेशन में भी बड़ा मात्रपून है, लखनव में हु होता है, this is also most important fact, clear है, clear है, चलिए कोई बात नहीं, यहां गल्ती कर दे, कोई दिक्कत नहीं मोनिका, next question है, consider the following statement, the first woman president of Indian National Congress was Sarojini Nairu, and the second statement saying that, the first English president of the Indian National Congress was Beb, ठीक है, यह बदरुद्दीन बेप नाम दिया गया है, which of the following statements are correct, कौन सा statement इसमें से correct है, देखो बड़ा बड़िया सवाल, first woman president of the Indian National Congress was Sarojini Nairu, this is wrong statement, because first Indian lady, पहली अगर lady पूछी जाएंगी, the answer will be any present, तो इसलिए पहली भारती महिला तो हो सकती है, सरोजनी नाइडू, लेकिन पहली महिला नहीं, तो इसलिए यह statement गलत हो गया, दूसरा कराया भारती रास्ति कंग्रेश के पहले अंग्रेश अध्यक्ष बदरुद्दीन बेप थे, यह भी एकदम गलत statement है, क्योंकि कंग्रेश के पहले अंग्रेश अध्यक्ष थे, अल्फ बोलिएगा, चली, आगे बढ़ते हैं, अउनली टू नहीं बच्चे, अनली टू गलत हो जाएगा, यहाँ पर आंसर हो जाएगा, अगर यहाँ पर लिखा होता जार्जियूल, तो हम लोग कहते हैं, यार सही है, क्योंकि जार्जियूल जो हैं, भारती रास्ति कंग्रेश क पहले अंग्रेज अंद्यक्ष रहे हैं जिके न किले है लिए आगे बढ़ते हैं next question which is a sugar influenza sugar influenza जिसको कहते है sugar influenza क्या है it's a bird flu है डिंग्यू है या swine flu है sugar influenza यह क्या होता है देखो हम लोग ने वाइरस बहुत सारे देखे निक कोरोना जैसे तगड़ा वाइरस जो आया है रुख गया हवा में और कई महीनों तक सालों तक कह सकते हैं अभी तक कहीं न कहीं प्रभाव डाल है विस्तों में तो सूकर इंफ्लुएंजा इस रिलेटेट टू स्वाइन फू ठीक है अब यहां पर अगर कभी इसके वाइरस का नाम पूछा जाएंगे तो आप बताओ के हैं इसका स्वाइन फ्लू का ह है एचुवन एडवन ठीक है डेंगु को बोलते हैं बच्चे ब्रेक बोन फीवर ब्रेक बोन फीवर यह डेंगु को बोलते हैं यह पॉइंट आपको याद होना चाहिए हड़ी तोड़को एड्स को जो डाइगनोज होता है उसका नाम जरूर याद रख लीजिए बहुत दिसंबर पूछा गया एलीजा एंजाइम लिंग्ड एम्यून सोरोमेंट एस से यह हो जाता एड्स का डाइगनोस्टेस्ट एक दिसंबर को हम लोग वर्ल्ड एड्स दे के फॉर्म में भी मनाते हैं नेक्स्ट कॉस्च्चन है विलहम मैक्समिलियन वूंट नोन आज फाद के रूप में जानते हैं देखो यह तो ऐसे उड़ा दो सही आंसर हो जाएगा साइकालजी ठीक है क्योंकि फादर आप सोस्यालेजी इस अगस्ट काम्टे नेक्स वेस्टेन इस विच लेंग्वेज वर एड़ेड टू एट सेडियूल इन टूथाउजन थ्री दोजार तीन में आठमी अनसूची में कौन सी भासाइं जोड़ी गई थी पटाबट आंसर करो गए दोजार तीन में आठमी अनसूची में कौन सी भासाइं बाइस भासाइं हैं उनमें आपको बताना है कौन सी भासाइं जोड़ी गई क्या आंसर होगा पटाबट से आंसर कीजिएगा 2003 में हुआ है मैंने बताया बोडो डोगरी मैथली और संथाली यह भासा हैं जोड़े गए तो यहां पर कोकडी तो होगा नहीं सिंधी तो वोगा नहीं संथाली सबसे बड़ा आफीम का उत्पादक राजी कौन सा है मद्यप्रदेश उत्तरप्रदेश राजस्थान या इन मे राजस्ट ओपियम प्रोडूसर स्टेट बताना है। बोलिए भाई क्या अंसर होगा। पटापट से अंसर करोगे। दूसरा सबसे बड़ा अफीम उत्पादक राज जो है वो वह राजस्थान हो जाता है। और राजस्थान भारत में छेत्र फल में नंबर वन स्टेट है। ऊत्तरप्रदेश की बात करें लोगसवा, राजसवा, विधानसवा, विधान परिसस, सीटेव की सबसे हदीक संख्या उत्तरप्रदेश में है। मत्रदेश की बात करते है। भारत का हरद्ज हिस्थल, कह सकते हूँ इसको हम लोग जानते हैं। ठीक है नंगे बढ़ते फॉलीक एसिद इस फॉलीक एसिद भाई कौन तही होता है वी1 V9 V12 V7- को मैंने इमेस में बता या है जब भी विटामिन की बात आता है तो विटामिन में आपको बताना है एक वाटर सल्यूसे फैट सल्यूवल है वाटर सल्यून में विडू और जी नाम आता है Rider में A, D, E और K ये बिटामिन होते हैं ये फेट सिल्यूवल होते हैं वसा में बिले और ये जल में बिले ठीक है अब बी कॉम्प्लेक्स ये भाग पुछे जाएं तो आठ हो जाते हैं कैसे हो जाते हैं B1 थाइमीन है, B2 राइबोफलेमीन है, B3 नियासिन है, B5 पेंटोथेनिक एसीड है, B6 पाइरीडॉक्सिन है, B7 बायोटीन है, B9 फॉलिक एसीड है और B12 साइनो कोबलामीन है तो देखें चार उपर चार नीचे तो टोटल जो हो गया है वो कितने हो गया बाई आठ के लिए रहना, तो आठ भाग होते हैं, B-complex के फॉलिक एसीड बिटामिन B9 है, साइनो कोबलामीन इस विटामिन B12, क्योंकि इसमें कोबल्ट होता है, तो उसको हम लोग साइनो कोबलामीन के दाम से भी जानते हैं, and 7 is बायोटीन, के लिए रहना, चलिए आगे बढ़ते ह सब्सक्राइब का संब्सक्राइब किस से रिलाइंस, TCS, SCLA, Infosys, क्या अंसर हो जाएगा, बोलिये बाई, क्या अंसर होगा, हाँ, फर्स्ट पोजिशन पूछा है, नुन्ना भाई, फर्स्ट पोजिशन पर कौन है, करें आंधर प्रदेश है, सर्च करना, तो थोड़ा सा बदला हुआ, आपको मिलेगा, डेटा, ठीक है, करेंट के अकॉर्डिंग, सर्च करके जरूर आईएगा, ठीक है, मोनिका चौदरी, इसका अंसर क्या होगा, भाई, सिवनेडार हो गया, यह HCL के हो गया, आगे बढ़ते हैं, पोलो, पांच खिलारी बास्केट बाल में, शे खिलारी पूछा जाएगा, तो बॉली बॉल में, ठीक है, और शे खिलारी पूछा जाएगा, तो आप कहोगे आइस होकी में साथ खिलाडी पूछा जाएगा तो आप कहोगे वाटर पोलो में साथ खिलाडी पूछा जाएगा तो आप कहोगे कबड़ी में साथ खिलाडी अगर पूछा जाएगा तो आप कहोगे नेट बॉल में ग्यारा कि नौ खिलाडी पूछा जाएगा तो आप कहोग में पांच होते हैं छे नहीं छे बॉली बॉल में होते हैं साथ बाला याद रखो कबड़ी में साथ नेट बॉल में साथ वाटर पोलो में साथ नौ बाला याद रखो खोकों में नौ बेस बॉल में ठीक है बाकी आपको याद रहेंगे चार पोलो में हैं पांच बास्केट ब में छे वालीगॉल में और आए आई सोकी में चे दो में होते हैं ठीक है चले आगे बढ़ते हैं next question is steel plant of Bokaro was established under which five-year plan with help of USSR जो Bokaro steel plant बना बोकारो जिन जारखंड and Bokaro steel plant was setup on 1964 and 1964 the टाइम आफ थर्ड फाइब प्लाइन और ये USSR की सहता से इसकी स्थापना की गई थी इन थर्ड फाइब प्लाइन FCI वाज अलसो इस्टेबिस्ट इन 1965 फूट कोरप्रेशन आफ इंडिया भी थर्ड फाइब प्लाइन में बनता है ये बात आपको याद होनी चाहिए एड देनेक्स्ट क्वेस्ट इस यूटी आई यूनित ट्रस्ट आफ इंडिया अलसो इस्टेबिज ओन थर्ड फाइब प्लाइन यहां तक को दिक्कत तो नहीं है किसी को एंड फिफ फाइब ये प्लाइन का जो स्लोगन था वो था पावर्टी एलिवियेशन गरीबी उन्मूलन का स्लोगन दिया गया था इन शिक्स फाइब ये प्लाइन नाबार नाबार एंड एक्जिम बैंक बोथ हार स्टेबलिजड अन शिक्स फाइब ये यहां तक किसी को कोई बिलकुर भाई मौका देंगे चली अगला सवाल है पूरा मौका है नरेंदनाद भट्टाचार्या यह औरिजनल नेम रियल नेम किसका था यह खूब मौका है आराम से आंसर दीजिए आप लो ओले भी आंसर कीजिए सारे लो पटा पटा आंसर कीजिए क्या सही आंसर होगा देखे नरेंदनाद भट्टाचार्या यह एमन रॉय का मूल नाम था मनवेंदनात राय पूरा नाम था जैप्रकास नारायन वाज नोन आज लोक नायक एंड पंडित जवालन लहरू की बात करते हैं जब हम तो हम लोग कहते हैं कि ही गौट भारत रत्ना इन 1955 यह पॉइंट के लिए है सुभास चंद्र वोस नोन आज देश नायक एंड सुभास चंद्र वोस वाजदा चैर्मेन आफ इंडियन नेशनल कॉंग् इसके अध्यक्षों होते हैं याद होना चाहिए ठीक है चलिए अगले कोश्चन की तरफ हम लोग बढ़ते हैं अगला कोश्चन है आंसर कीजिएगा बहुत बढ़िया सवाल है बंगलादेश में कौन सी एक प्रमुख भासा नहीं मैथ लिए इंडियाम चलती है मांकी गारों खासी मांग यह सब चलती है मंगलादेश में नेक्स क्वेस्चन है वेंडिड आंड रेवैलियन बिकेम दा वेसिस ऑफ नेस्टनल एमर्जंसी जो ससस्त्र विद्रो है इसको राश्ट्री आपात काल का आधार कब बनायागे हम लोग जनते हैं जब एमर्जंसी की बात करते हैं तो याद रखना है समय पूरा मिल आया है समझा रहा हूं आप लोग करते हैं जो एमर्जंसी प्रोविजन है वो जर्मनी के कॉंस्टिटूशन से लिया गया है एमर्जंसी तीन तरीके की है आर्टिकल 352 में यहां पर बात की गई है नेस्टनल एमर्जंसी ठीक है एंड 356 में प्रेसिडेंट रूल है राश्पति सा एन 360 में फिनेंशियल एमर्जंसी है यानि की बित्ती आपात काल तीन तरीके के आपात काल हम लोग पढ़ते हैं समिधान में जो जब यह शुरुवात हुआ तो राश्ट्री आपात काल में कहा गया था कि तीन कंडिशन होंगी युद्ध वहयाक्रमण और आंत्रिक असांत होता है 1978 में दा आंसर विल भी 1978 के लिए रह विया के लिए रहना सभी लोगों को 85 में इंद्रा गांधी नेस्टनल ओपन उनिवर्सिटी की स्थापना होती है एगुरू की 1985 में और अगर कभी पूछा जाएगा सार्क South Asian Association for Regional Corporation ये 1985 में बनता है अगर वर्स 2000 की बात करते हैं तो वर्स 2000 में आप लोगों को याद रखना है बड़ा इंपोर्टेंट है वर्स 2000 में जो आप लोगों को याद रखना है एक नवंबर को 36 गड़, नौ नवंबर को उत्तरा खन, पंद्रा नवंबर को जार खन राज्य का गठन होता है ये भी आपको के लिए रहोना चाहिए ठीक है चलिए आगे बढ़ते है विच आफ तर फॉलूइंग इस नौट सोर्स आफ कार्बो हैड्रेट का कौन सा प्रम बोलिए पटा पटा अंसर कीजिए भाई क्यों को बहुत ध्यान से समझेए गाइस क्वेश्चन को कार्बो हैड्रेट का बहिया यह आलू तो मुख्य स्रोथ है हम लोग जानते हैं लेकिन यह तिल का तेल कार्बो हैड्रेट का स्रोथ नहीं है नेक्स्ट है गंभीरा डांस is the folk dance related to which state गंभीरा डांस जो है यह आपका किस राज्य से रिलेटेड है आंसर कीजिए वैसारे लोग देखो बहुत बढ़िया सवाल है गंभीरा अगर निरत की कभी भी हम लोग बात करते हैं तो गंभीरा जो डांस है वो बेस्ट बंगाल का डांस है जत्रा पूछा जाएगा बेस्ट बंगाल का डांस है कालवेलिया पूछा जाएगा घूमर पूछा जाएगा तो सिटी हर्याना के किस सहर को बिग्यान नगर के रूप में जानते हैं हर्याना का कौन सा सहर बिग्यान नगर के रूप में जानते हैं बाकी लोग भी कमेंट सेक्षन में जरूर आंसर किया करो एक ही विद्यार्थी आंसर कर रहा है बाकी मुझे किसी का कमेंट नहीं दिखा तो पोत बादा बढ़ी अधी आँ यह गुरु ग्राम बता रहे हैं उनको जीरू अंडा मिलेगा गलत है कि कि अमित कुमार को मरें गुरु ग्राम जीरू मिलेगा खुक है न ए फीडरेशन हम लोग कहते हुँ कि एक comprising 31 states का जो federation है वो किसको कहते हैं हम लोग जिसमें एक संघी जिला एक राजधानी सामिल federation है 31 राज्जियों को सामिल है उसमें federation ग्रूप में जानते हैं मेक्सिको इटली थाइलेंड या इंडोनेसिया क्या आंसर होगा गोलिए बाई क्या आंसर होगा आप मेंसे ऐसे कितने विद्ध्यार थी हैं जो मेरी अनकेडमी पर क्लास करते हो कल आप लोगों के लिए मैं हिंदी कएक जब अरदस्त क्लास लेके आ रहा हूँ अनकेडमी लर्नर रैप पर तो जुड़िएगा जरूर ठीक है सभी विद्ध्यार थी देखो भाई ये एक 31 राज्यों और एक संघी जिला राजधानी सामिल है मैक्सिको एन मैक्सिको की राजधानी है मैक्सिको सिटी ठीक है याद रखना है भाई चली आगे बूल लिख्या रहें गोल गोल अंडव आवई डंडा कोई बात नहीं मैटा देखो गल्ती करो गल्ती करने वाले ही आगे सीखते हैं यहां गल्ती कर दो कोई दिक्कत नहीं है इस नालको के नाम से जानते है नान मनेशनल एलमुनियम करने इसका है गया इस नैसनल करोग्या निकुंप निकीता ठीक है निव डेली की बात करते हैं तो 69th amendment से दिल्ली को NCR बनाया गया था यह point भी आपको याद रखेंगे आगे बढ़ते हैं चेर्नोबिल nuclear disaster accord in जो चेर्नोबिल परमाड़ो अपदा है वो घटित हुई थी France, Russia, Ukraine जापान फटा बटांसर करोगे चेर्नोबिल जो परमाड़ो अपदा है यह घटित हुई थी France, Russia, Ukraine यह जापान बटांसर बटांसर करते हैं जो परमाड़ो अपदा है यह घटित हुई थी वह आपकी Ukraine ठीक है Ukraine में हुई थी और बर्तमान समय उक्रेन जूज रहा है पूरा उक्रेन ही बरबाद कर दिया रस्या सहर के सहर निस्तनाबूत कर दिये हैं को कह सकते हो कि वर्ल्ड मैप में जो हम बात करते हैं उक्रेन की हाला कि अभी पर्सन आफदा इयर भी हम लोग जानते हैं घोसित किया गया था टाइम मैगजीन ने ज अधीव है और इसी देश ने भी आटेक किया है रस्या ने सभी लोग जानते ही है ठीक है डली राजहरा आयरेन ओर एरिया सिचुएटेड है डली राजहरा लोहाएस खान कहां अस्तित है पुड़िशा जहरकंड करनाटका चथिसगर डली राजहरा हां हिंदी की क्लास मेरी कल होगी अनेकेडमी लर्नर एप पर इतने बजे होगी याद रखिएगा कल आप लोगों को 11 बजे अनेकेडमी लर्नर एप पर मेरी क्लास से जुड़ना है ठीक है कल सुबह 11 बजे आप लोग अनेकेडमी लर्नर एप पर मेरी क्लास से जरूर जुड़िए हिंदी की क्लास स ठीक है याद रहेगा सभी लोगों को जली डली राजहरा लहो एस खान जो है आपका 36 गड़ हो जाती है डली राजहरा लहो एस खान आपकी 36 गड़ हो जाती है अगला सवाल है अधिग्रहाण कब हुआ 1855 अठारा सो चापन यह अठारा सो तिरपन जो है यह आपकी बॉम्बे से थाने यह ट्रेन चली यह हम लोग जानते हैं अठारा सो तिरपन में पहली ट्रेन चली अवद का अधिग्रहाण माल अडिमिस्ट्रेशन का आरोप लगा उसासन का आरोप लगा और अवद को अधिग्रहीद कर लिया गया अठारा सो चौबन में सिच्छा का एक आड आता है उस सिच्छा के एक्ट को हम लोग वुडड़ डिस्पैच अड बोलते हैं क्या बोलते हैं वुड़ डिस्पैच कानून बोलते हैं UPP Ultra Me,роाइवा किया है है कैसे चाहिए राजसभा का पहला सत्र कब हुआ था, 1950, 1951, 1952 या 1955 राजसभा का यह पहला सत्र है, यह आपका कब हुआ था 1950, 1951, 1952 या 1955 पहला सत्र जो है कब हुआ था, क्या सही उत्तर होगा राजसवा का पहला सत्र हुआ है 1922 में राजसवा उच्छ सदन है आर्टिकिल नंबर 80 में है इस्थाई सदन कहा जाता है उच्छ सदन कहा जाता है हम लोग जानते हैं पहला सत्र 1952 में हुआ है 15 मार्च 1950 को प्लानिंग कमीशन बना है 1951 में पहली पंचवर सी योजना शुरू हुई 1955 में स्टेट बेंक आफ इंडिया बना और 1952 में छे अगस्त को 1952 को राश्ट्री विकास परिश्यत भी इस्थापित हुआ था याद रहना है ठीक है चले आगे बढ़ते हैं विच आफ दा फॉलूइंग ग्लेंड्स इस और सोर्स आफ दा एंजाइम टाइलिम फटा बढ़ा आंसर करोगे कौन सी ग्रंथ टाइलिम का एक प्रमुख सुरूत है पैंक्रियाज थाराइड पिट्यूट्री या स्लेवरी ग्लेंड क्या आंसर होगा भाई देगे बड़ बहुत जबर्दस क्वेश्चन है जो कौन सी ग्रंथ टाइलिम इंजाइम का एक प्रमुख सुरूत है स्लेवरी ग्लेंड बेसिकली स्लेवरी ग्लेंड्स होती है तीन पेयर में हमारे पास हमारे सरीर में एक होता है सब्लिंग्वल दूसरा मैक्जिवल तीसरा होता है चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्सक्वेश्चन है हिरोसीमा डे इस सेलिबरेटेड ऑन विच अप फॉलोइंग डेट हिरोसीमा दिवस कि स्थिति को मनाते हैं अमेरिका ने जापान के हिरोसीमा सहर पर 6 अगस्त 1945 को नागसा की सहर पर 9 अगस्त 1945 को एटम मम गिराया तो इ यहीं तक हम लोग धियारति देल आपका यहां पर क्वेश्चन आंसर सहसन मैंने रख्खा हुआ है कशियो है करसी ड свобод को ने वाला है बहुत बहतरिन वीडिएयो तो जितने लोगों ने अभी तक सहसं को ौई-चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है, session को share नहीं किया है, सभी लोग भी आफटाफट से channel को subscribe करेंगे, session को share करेंगे और बेहतरीन तरीके से हमारे साथ जुड़े रहेंगे आनन्द आया हो, तो आप लोग अधिक से share करो, और भाज subscribe करिए और कराइए सब्सक्राइब सभी लोग जितने भी दार थी आपके साथ जुड़े हुए हैं सब इसके सब्सक्राइब करें हैं मेरी क्लास रेगुलर एट पी एम पर जुड़िए और कल हिंदी की क्लास में सुभा ग्यारा बजे जुड़ना बिलकुल भुमत भुलिए